Good day to all of you. आइए अब इंटरनेट की क्लास का रिवीजन करते हैं। आप सभी ने इंटरनेट के कुछ महत्वपूर्ण भाग के बारे में सीख चुके हैं, जैसे कि इंटरनेट क्या होता है और इसका उपयोग क्यों करते हैं, इंटरनेट से हम कैसे जुड़ सकते हैं, नेटवर्क कितने प्रकार के होते हैं इत्यादि, और भी बहुत कुछ सीखा है। आप सभी से कुछ प्रश्न पूछे जाएँगे जो आपको पहले क्लास में पढ़ाया जा चुका है। इंटरनेट का उपयोग क्यों करते हैं? इंटरनेट के उपयोग से हम बहुत से कार्य को कर सकते हैं, जैसे कि साइंस, मैथ्स, जियोग्राफिक, इंग्लिश इत्यादि सभी सब्जेक्ट की जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। इंटरनेट के द्वारा आप पूरी दुनिया से जुड़ सकते हैं, अपने सगे संबंधियों से बातचीत कर सकते हैं या फिर वेब कैमरा के द्वारा उन्हें देख भी सकते हैं। इंटरनेट के द्वारा आप शॉपिंग भी कर सकते हैं। इसके द्वारा आप घर बैठे कोई भी सामान मंगा सकते हैं। इसके द्वारा आप अपने इलेक्ट्रिसिटी बिल, स्कूल फीस इत्यादि पे कर सकते हैं। क्या आप जानते हैं लैन और वैन में क्या अंतर होता है? लैन नेटवर्क का उपयोग एक ऑफिस, स्कूल, यूनिवर्सिटी और भी जगहों पर करते हैं, क्योंकि यह लोकल एरिया नेटवर्क होता है जिसमें कई कंप्यूटर एक सर्वर के द्वारा आपस में जुड़े होते हैं। सर्वर एक प्रोग्राम अथवा एक डिवाइस होती है जो सभी कंप्यूटर क्लाइंट को एक केबल की मदद से इंटरनेट सर्विस देता है, मतलब कि आप इंटरनेट का उपयोग कर सकते हैं। इसकी स्पीड 10 एमबी से 1 जीबी तक होती है। वैन का पूरा नाम वाइड एरिया नेटवर्क होता है। वैन की कवरेज क्षमता ज़्यादा होती है। ये पूरे विश्व में फैला होता है, जिससे कंप्यूटर फोन्स को कनेक्ट कर सकते हैं। इसका अधिकतर उपयोग मोबाइल फ़ोन्स और लैंडलाइन के लिए किया जाता है और इसकी स्पीड 10 एमबी से 100 एमबी तक होती है। उदाहरण के लिए जीएसएम, सीडीएम अथवा बैंक के द्वारा लगाए गए एटीएम मशीन और किसी एक ब्रांच की बहुत से ब्रांच होती हैं, इनको वैन के द्वारा से दूसरे से कनेक्ट कर सकते हैं। क्या आप जानते हैं वाईफाई क्या होता है?
वाईफाई की full form wireless internet for frequent interface होता है। इसके द्वारा कंप्यूटर या मोबाइल फ़ोन्स को कनेक्ट कर सकते हैं। इसके लिए किसी वायर की ज़रूरत नहीं होती। ब्राउज़र क्या होता है और ये कितने प्रकार के होते हैं? ब्राउज़र एक सॉफ्टवेयर प्रोग्राम होता है जो कंप्यूटर्स में हमें वेब पेजेस को देखने में मदद करता है। ब्राउज़र कंप्यूटर को इंटरनेट से कनेक्ट करने में मदद करता है, जिससे यूज़र सर्फिंग या उसका उपयोग करने में मदद करता है। ब्राउज़र कई प्रकार के होते हैं, जैसे कि Internet Explorer, Google Chrome, Mozilla Firefox और ओपेरा इत्यादि। ये सभी ब्राउज़र के प्रकार हैं, लेकिन विंडो एक्सप्लोरर किसी भी विंडो में पहले से ही होता है। वेब एड्रेस को कितने भागों में बांटा गया है? वेब एड्रेस को चार भागों में बांटा गया है। उदाहरण के लिए H T T P W W W Google और इन। आइए अब जानते हैं इन चारों भागों का उपयोग क्या होता है। पहले भाग एच टी टी पी, इसका पूरा नाम हाइपरटेक्स्ट ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल होता है। यह एप्लीकेशन प्रोटोकॉल होता है। डिस्ट्रीब्यूटेड, कोलैबोरेट और हाइपरमीडिया के लिए यह एक जरिया है। डाटा को फाइंड करने के लिए वर्ल्ड वाइड वेब की मदद से इसका उपयोग करते हैं। दूसरा भाग डब्ल्यू डब्ल्यू डब्ल्यू, इसका पूरा नाम वर्ल्ड वाइड वेबसाइट होता है। तीसरा भाग गूगल, यह मेन होता है। यह वेब सर्वर और साइट मेंटेनर होता है। और सबसे लास्ट भाग में इन, यह बताता है कि किस कंट्री की साइट है। इन मीन्स इंडिया। आइए अब आज की क्लास को शुरू करते हैं। आज की क्लास में आप जो सीखेंगे या रिवीजन करेंगे वह इस प्रकार से है। इंटरनेट एक्सप्लोरर या गूगल का उपयोग कैसे करते हैं, इंटरनेट के द्वारा सर्च कैसे करते हैं, जीमेल अकाउंट कैसे बनाते हैं और इसका उपयोग कैसे करते हैं, किसी सॉफ्टवेयर को कैसे डाउनलोड करते हैं, यूट्यूब से किसी वीडियो को कैसे डाउनलोड करते हैं, अब आप सभी अपने कंप्यूटर को ऑन करें और फिर इंटरनेट एक्सप्लोरर या गूगल क्रोम के पेज को ओपन करके दिखाएँ। अब आप वेब एड्रेस की मदद से Computer Shiksha की साइट को ओपन करके दिखाएँ, जिसका एड्रेस है W W W dot computer Shiksha dot O R G. अब आपको यहाँ पर ऑनलाइन लर्निंग के विकल्प को ढूंढें और यहाँ पर जो विकल्प आ रहे हैं उनमें से किसी एक विकल्प पर क्लिक करके दिखाएँ। आपको Computer Shiksha की ऑनलाइन कंप्यूटर लर्निंग की वीडियो को देख सकते हैं। अगर कोई समस्या हो तो वीडियो की मदद से Computer Shiksha के पेज को ढूंढना सीखें। आइए वीडियो के द्वारा सीखते हैं किसी ब्राउज़र से इंटरनेट इंटरनेट के द्वारा Computer Shiksha को कैसे ढूंढते हैं और यूट्यूब को कैसे यूट्यूब पे कैसे डाउनलोड करते हैं। सबसे पहले किसी ब्राउज़र को ओपन करें। आप चाहे किसी भी ब्राउज़र को ओपन कर सकते हैं। हमने यहाँ पे गूगल क्रोम को ओपन किया। गूगल क्रोम को ओपन करने के बाद जैसे ही हमने उस पर क्लिक किया, जो गूगल क्रोम का पेज है वो ओपन हो गया यहाँ पे, जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं। क्योंकि हमें Computer Shiksha के साइट को ओपन करना है, उसके होम पेज पे जाना है। इसके लिए आप सभी को एड्रेस बार के अंदर जो Computer Shiksha का लिंक है, जो एड्रेस है, उसे टाइप करना होगा। जैसे हमने यहाँ पे W W W dot computer Shiksha dot O R G type किया, इसी प्रकार से आपको भी यहाँ पे टाइप करना है। इस पूरे लिंक को टाइप करने के बाद एंटर बटन दबा दें। जैसे ही आप एंटर बटन दबाएंगे, जो Computer Shiksha का लिंक है, जो उसकी साइट है, वो यहाँ पे आ जाएगा। जो भी आप Computer Shiksha का वर्क है, जो कार्य है, जो हम काम करते हैं, वो आप यहाँ पे देख सकते हैं, उसकी जानकारी आप ले सकते हैं। यहाँ पे अलग-अलग ऑप्शन दिया हुआ है, जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं। Home, about us, our work, our impact, get involve, online learning, contact us. अगर आप Computer Shiksha की साइट पे जाके आप कंप्यूटर को ऑनलाइन सीखना चाहते हैं तो आप यहाँ से ऑनलाइन सीख सकते हैं। जो ऑनलाइन लर्निंग का ऑप्शन है उस पर आप क्लिक करेंगे। जो यहाँ पे कोर्स डेवलप किया गया है, बनाया गया है, आप उस कोर्स के द्वारा आप सीख सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पे अलग-अलग कोर्स दिया हुआ है, Impress one, paint one, writer one, writer two.
आप जिस कोर्स को भी आप सीखना चाहते हैं उसे सेलेक्ट कर लें। जैसे अगर आपको पेंट सीखना है तो आप पेंट को सेलेक्ट कर लें, उस पर क्लिक करें। जैसे ही क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं जो पेंट से रिलेटेड है, जो उसके अंदर टॉपिक्स है, वो आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा होगा। थोड़ा सा आप इसे स्क्रॉल डाउन नीचे करेंगे तो आप यहाँ पे वीडियो को देख सकते हैं। आप वीडियो को यहाँ से प्ले कर सकते हैं। आपको इस बटन पे क्लिक करना होगा। जैसे ही आप इस बटन पे क्लिक करेंगे, जो वीडियो है वो यहाँ पे प्ले हो जाएगा। तो आप यहाँ से वीडियो को देख के पेंट आप यहाँ से सीख सकते हैं। यहाँ पे कुछ सेटिंग का ऑप्शन दिया हुआ है। अगर आप इसकी क्वालिटी, अगर आप अच्छी क्वालिटी में देखना चाहते हैं तो आप इसकी क्वालिटी को यहाँ से बढ़ा सकते हैं। अगर आप एचडी में देखना चाहते हैं या किसी भी फॉर्मेट में आप देखना चाहते हैं तो आप इसके यहाँ से फॉर्मेट को चेंज कर सकते हैं, बदल सकते हैं, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाई दे रहा है। अगर इसे आप पूरे स्क्रीन में देखना चाहते हैं, बड़े स्क्रीन में करना चाहते हैं, तो ये बटन यहाँ पे दिया हुआ है। इस फुल स्क्रीन पे क्लिक करें। जैसे ही फुल स्क्रीन पे क्लिक करेंगे तो ये बड़े स्क्रीन में आ जाएगा। फिर यहाँ पर नीचे क्लिक करेंगे एग्जिट फुल स्क्रीन, या फिर आप स्केप के बटन को दबा के आप इससे बाहर आ सकते हैं। यहाँ पे आपने देखा एग्जिट फुल स्क्रीन था, आप उस पर क्लिक कर दें या फिर स्केप का बटन दबा दें। तो हमने यहाँ पे स्केप का बटन दबाया और उससे हम यहाँ पे बाहर आ गए। अगर आप YouTube से किसी वीडियो डाउनलोड करना चाहते हैं, अगर मान लीजिए इसी पेंट की वीडियो को आपको डाउनलोड करना है तो यहाँ पे YouTube का ऑप्शन है, आप इस पर क्लिक करें, या आप चाहें तो डायरेक्टली YouTube के लिंक को ओपन कर सकते हैं, वहाँ पे Computer Shiksha की वीडियो को ढूंढ सकते हैं। जैसे हमने YouTube पे यहाँ पे क्लिक किया तो आप देख सकते हैं यहाँ पे जो YouTube का ऑप्शन है वहाँ पे ये वाला वीडियो प्ले हो रहा है। और इसके आप राइट साइड में देख सकते हैं जितने भी इसके कोर्स हैं वो आपको यहाँ पे राइट साइड में दिखाई दे रहा होगा, जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं। पेंट, पेंट की जितनी भी क्लासेस हैं वो यहाँ पे आपको दिखाई दे रहेगा। आप इनमें से किसी भी एक क्लास को सेलेक्ट कर सकते हैं। सेलेक्ट करने के बाद आप उसे ऑनलाइन देखना चाहते हैं तो आप उसे ऑनलाइन देख सकते हैं। अगर आप उसे डाउनलोड करना चाहते हैं तो आप उसे डाउनलोड भी कर सकते हैं। यहाँ पे आपको दिखाया जा रहा है सेटिंग में, अगर आप इसकी क्वालिटी को चेंज करना चाहते हैं या इसकी स्पीड को देखना चाहते हैं तो आप यहाँ से कर सकते हैं। अब आपको सिखाया जाएगा कि YouTube पे किसी वीडियो को कैसे डाउनलोड करना है। इसके लिए सबसे पहले आपको एड्रेस बार में क्लिक करना है। जो डब्ल्यू डब्ल्यू के बाद में है उस सभी को डिलीट कर देना है, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया गया है।
उसे मिटा के जो आपने जो डब्ल्यू डब्ल्यू लिखा हुआ था उसे मिटा के आपको दो बार एस एस टाइप करना है। जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं, हमने यहाँ पे एस एस टाइप किया। अब यहाँ पे S S YouTube dot com लिखा हुआ है। उसके बाद आपको एंटर बटन प्रेस करना है। जैसे आप एंटर बटन प्रेस करेंगे तो एक दूसरे लिंक आ जाएगा, यहाँ पे एक दूसरा पेज आ जाएगा, जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं। जो वीडियो आप यूट्यूब पे देख रहे थे वो वीडियो यहाँ पे आपको दिखाई देगा। फिर यहाँ पे डाउनलोड का ऑप्शन है, फिर फॉर्मेट, किस फॉर्मेट में आप डाउनलोड करना चाहते हैं। यहाँ पे एक लिस्ट है ड्रॉप डाउन, उस पर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको अलग अलग फॉर्मेट दिखाई दे रहा होगा। Three G P, M P four, यहाँ पे अलग अलग ऑप्शन दिखाई दे रहा है। जिस भी फॉर्मेट में आप डाउनलोड करना चाहते हैं उसे सेलेक्ट करें और डाउनलोड पे क्लिक कर दें, तो जो वीडियो आपका है वो डाउनलोड हो जाएगा। तो इस प्रकार से आप YouTube पे किसी भी वीडियो को आप डाउनलोड कर सकते हैं। Computer Shiksha का कोई सा भी वीडियो आप उसे सर्च करके इस तरीके से आप डाउनलोड कर सकते हैं। आप डायरेक्टली YouTube को ओपन करें, वहाँ पे Computer Shiksha टाइप करें, जो भी कोर्स आप सीखना चाहते हैं उस कोर्स को टाइप करें और इस प्रकार से उसे डाउनलोड कर सकते हैं। इसी प्रकार से आप सभी मैथ्स के कुछ महत्वपूर्ण फॉर्मूला को भी सर्च कर सकते हैं। अब आप सभी मैथ के कुछ महत्वपूर्ण फॉर्मूला को सर्च करके दिखाएं। अगर कोई समस्या हो तो वीडियो की मदद से फॉर्मूला को ढूंढ सकते हैं। आइए आइए वीडियो की मदद से सीखते हैं कि मैथ्स के फॉर्मूला को कैसे सर्च करते हैं। इसके लिए सबसे पहले आपको किसी ब्राउज़र को ओपन करना होगा। आप किसी भी ब्राउज़र को ओपन कर सकते हैं। हमने वीडियो में यहाँ पे गूगल क्रोम को ओपन किया। जैसे हमने अपने पॉइंटर को गूगल क्रोम पे लेके गए, वहाँ पे क्लिक किया तो उसका होम पेज यहाँ पे आ गया, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाई दे रहा है। अब यहाँ पे आपको गूगल बॉक्स दिखाई दे रहा होगा। हमने वहाँ पे कर्सर को लेके गए, वहाँ पे क्लिक किया। हमें फाइंड करना है मैथ्स का फॉर्मूला, तो यहाँ पे हमने मैथमेटिक्स फॉर्मूला लिस्ट या आप जो भी टाइप या आप जो भी सर्च करना चाहते हैं वो यहाँ पे आप टाइप करेंगे, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाई दे रहा है। हमने यहाँ पे मैथमेटिक्स फॉर्मूला टाइप किया। जैसे हमने टाइप किया और एंटर बटन को प्रेस किया तो आप देख सकते हैं यहाँ पे बहुत सारे लिस्ट आ गया। यहाँ पे बहुत सारे लिंक दिख रहे हैं आपको। जो लिंक आपको सही लगे उस लिंक पे क्लिक करें।
यहाँ पे मेरे से एडवर्टाइजमेंट पे क्लिक हो गया तो इसलिए मैंने यहाँ पे बैक किया। आप सभी को ध्यान में रखना है, जहाँ पे एडी लिखा हुआ है उस लिंक को क्लिक नहीं करना है। अब आप यहाँ पे देख सकते हैं, मैंने maths dot com formula and table पे क्लिक किया। जैसे मैंने यहाँ पे क्लिक किया तो आप देख सकते हैं यहाँ पे एक टेबल आ गया है। यहाँ पे सभी प्रकार के मैथ्स के फॉर्मूले दिए हुए हैं। आप किसी भी फॉर्मूला का, आप जिसका भी जानकारी लेना चाहते हैं, आप उसका लाभ यहाँ से उठा सकते हैं। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं general maths, algebra, geometric, trigonometric, calculus, सारे मैथमेटिक्स के फॉर्मूले यहाँ पे दिया हुआ है। आप यहाँ पे हर एक फॉर्मूला को जिसकी आपकी ज़रूरत है आप वो यहाँ से ढूंढ सकते हैं। जैसे कि मैंने यहाँ पे नंबर नोटेशन पे क्लिक किया तो आप देख सकते हैं यहाँ पे नंबर्स आ गए हैं। नंबर्स के यहाँ पे टाइप आपको दिखाई दे रहे हैं, तो आप यहाँ से नंबर की जानकारी ले सकते हैं, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाई दे रहे हैं। अगर आप बैक जाना चाहते हैं तो इसके लिए आप लेफ्ट साइड में एक बटन देखेंगे। यहाँ आप लेफ्ट साइड में एक बटन देख सकते हैं एरो का, मैंने इस पर क्लिक किया। जैसे इस पर क्लिक करेंगे तो आप बैक आ जाएंगे, एक स्टेप पीछे आ जाएंगे। फिर यहाँ से आप किसी दूसरे फॉर्मूले को आप देख सकते हैं। जैसे कि मैंने एडिशनल टेबल पे क्लिक किया तो आप देख सकते हैं यहाँ पे एडिशनल टेबल आ गया है, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाई दे रहे हैं। यहाँ पे आपको टेबल एक दिखाई दे रहा होगा। फिर से बैक जाएं, किसी दूसरे फॉर्मूले को सर्च करें। यहाँ पे मल्टीप्लिकेशन टेबल दिखाई दे रहा है। अगर आपको इसकी टेबल देखना है तो इस पर क्लिक करें, यहाँ पर उसका टेबल आ जाएगा। आप अपने ज़रूरत के अनुसार किसी भी फॉर्मूला को सर्च कर सकते हैं, कोई से भी फॉर्मूला आप देख सकते हैं, उन्हें सीख सकते हैं। बैक करने के लिए फिर से इस वाले एरो बटन पे क्लिक करें। जैसे ही क्लिक करेंगे एक स्टेप पीछे आ जाएंगे। फिर इस लिस्ट में से जो फॉर्मूला आपको चाहिए उस फॉर्मूला को आप सेलेक्ट करें।
ये स्क्रॉल बार है जिससे आप अपने पेज को अप एंड डाउन कर सकते हैं। अगर आपको एरिया फॉर्मूला ढूंढना है तो एरिया फॉर्मूला पे क्लिक करें, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाई दे रहा है। जैसे ही मैंने एरिया फॉर्मूला पे क्लिक किया तो आप यहाँ पे देख सकते हैं जितने भी एरिया के फॉर्मूले हैं वो सारे यहाँ पे उसका जो लिस्ट है यहाँ पे शो हो रहा है। यहाँ पर आप देख सकते हैं स्क्वायर, रेक्टेंगल, पैरेललोग्राम, ट्रेपेजियम, सर्कल, सबका एरिया फॉर्मूला यहाँ पे दिया हुआ है। फिर से एक स्टेप फिर से बैक करें। अपनी ज़रूरत के अनुसार से किसी भी लिस्ट को यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं, उनकी इंफॉर्मेशन, उनकी जानकारी आप ले सकते हैं। इस प्रकार से आप इंटरनेट के माध्यम से किसी भी फॉर्मूला, किसी भी मैथ्स के फॉर्मूला की जानकारी आप ले सकते हैं। आप कुछ एजुकेशनल साइट को ढूंढ सकते हैं और इसका लाभ उठा सकते हैं। जागरण जोश और इंडिया बिक्स कुछ ऐसे साइट्स हैं जिनसे आप ज्ञान प्राप्त कर सकते हैं। अब इन वेबसाइट को सर्च करके दिखाएँ। अगर कोई समस्या हो रही है तो वीडियो को देखें। आइए वीडियो की मदद से किसी एजुकेशनल साइट जैसे कि जागरण जोश को कैसे सर्च करते हैं ये सीखें। इसके लिए सबसे पहले आपको कोई ब्राउज़र को ओपन करना होगा। आप किसी भी ब्राउज़र को ओपन कर सकते हैं। हमने यहाँ पे गूगल क्रोम को ओपन किया। गूगल क्रोम को ओपन करने के बाद जो इसका होम पेज यहाँ पे आ जाएगा, जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं। यहाँ पे इसका होम पेज आ गया है। अब इसके एड्रेस बार में जो भी आप एजुकेशनल साइट को ढूंढना चाहते हैं उसके एड्रेस को यहाँ पे टाइप करना होता है, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाई दे रहा है। हमने यहाँ पे W W dot Jagran Jagran Josh dot type किया, जागरण जोश डॉट कॉम टाइप किया। अगर आपको कोई एजुकेशनल साइट याद है जिसे आप सर्च करना चाहते हैं, आप उसे यहाँ पे टाइप करेंगे। तो हमने यहाँ पे जागरण जोश डॉट कॉम टाइप किया, फिर एंटर बटन को एक बार प्रेस कर दिया। तो आप देख सकते हैं जो उसकी साइट है वो यहाँ पे ओपन हो चुका है। यहाँ पे भी आप बहुत तरीके के इंफॉर्मेशन जानकारी ले सकते हैं, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं।
यहाँ पे अलग अलग टैब बना हुआ है। अगर आप एमबीए के स्टूडेंट हैं, इंजीनियर के स्टूडेंट हैं, अगर स्कूल के स्टूडेंट हैं या किसी कंपटीशन की तैयारी कर रहे हैं तो आप इनसे यहाँ पे इंफॉर्मेशन आप ले सकते हैं। स्क्रॉल बार को आप डाउन करके, अप एंड डाउन करके यहाँ पे पूरी इंफॉर्मेशन आप ले सकते हैं। स्टूडेंट्स के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण साइट है, आप इस पर जाकर सर्च कर सकते हैं। जैसे कि आपको वीडियो में दिखाई दे रहा है। अगर आप बोर्ड्स के स्टूडेंट हैं, स्कूल के स्टूडेंट हैं तो बोर्ड्स पे क्लिक करें। यहाँ पर आप देख सकते हैं अलग अलग क्लासेस की इंफॉर्मेशन यहाँ पे दी हुई है। आप क्वेश्चन पेपर, एग्ज़ाम का पैटर्न, ये चीज़ें आप यहाँ से ढूंढ सकते हैं, देख सकते हैं। प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर, आप ये सारी जानकारी यहाँ से ले सकते हैं। जैसे कि आपको वीडियो में दिखाई दे रहा है, हमने बोर्ड पे क्लिक किया, यहाँ पे अलग अलग क्लासेस आपको दिखाई दे रहे होंगे। यहाँ पे क्लास नाइन दिखाई दे रहा है आपको। यहाँ पर आप देख सकते हैं अलग अलग क्वेश्चन पेपर, सब्जेक्ट, आप इनकी इंफॉर्मेशन, इनकी जानकारी आप ले सकते हैं। अपने ज़रूरत के अनुसार जो भी आप सर्च करना चाहते हैं, जिस तरीके की भी आपको नॉलेज लेना है, वो आप नॉलेज यहाँ से ले सकते हैं। तो इस प्रकार से आप किसी भी एजुकेशनल साइट को आप ढूंढ सकते हैं और उसे जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। जैसे कि आपको इस वीडियो में दिखाया गया, हमने यहाँ पे जागरण जोश डॉट कॉम के माध्यम से हमने यहाँ पे कुछ जानकारी लिया। आइए वीडियो की मदद से सीखते हैं किसी एजुकेशनल साइट को गूगल पे कैसे सर्च करते हैं या किसी ब्राउज़र में कैसे सर्च करते हैं। तो हमें इंडिया बिक्स डॉट कॉम को ओपन करना है। ये एक एजुकेशनल साइट है। आप इस साइट के माध्यम से किसी भी प्रकार की जानकारी आप ले सकते हैं। जैसे कि आपको वीडियो में दिखाई दे रहा है, हमने यहाँ पे W W W dot India Bix dot com type किया। उसके बाद हमने यहाँ पे एंटर बटन को प्रेस करना है। साइट को टाइप करने के बाद तो आप देख सकते हैं इस साइट को आप डायरेक्टली यहाँ से यहाँ पे ओपन हो गया। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे अलग अलग प्रकार के क्वेश्चंस दिए हुए हैं। एप्टीट्यूड के questions, reasoning, verbal ability, GK, engineering, interview, online test, puzzle. यहाँ पे आप अलग अलग ऑप्शन देख सकते हैं, general aptitude, online test, verbal reasoning. आप इनमें से किसी कुछ भी आप अगर सीखना चाहते हैं उसे आप सेलेक्ट करें।
और उसकी इंफॉर्मेशन, उसकी जानकारी, उस क्वेश्चंस को आप यहाँ पे देख सकते हैं, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाई दे रहा है। यहाँ पर आप देख सकते हैं अलग अलग ऑप्शन दिया है, हाइट एंड डिस्टेंस के कुछ फॉर्मूलेज, उसके ऊपर क्वेश्चंस, आप उन क्वेश्चंस को आप यहाँ से देख सकते हैं। आप उसके आंसर को अगर ट्राई करना है तो उसके आंसर्स को भी देख सकते हैं, उसके एक्सप्लेनेशन को देख सकते हैं। यहाँ पे आपको हर एक चीज़ मिलेगा। अगर आप स्टूडेंट हैं तो ये आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण साइट है। आप इस पर जाके आप कई चीज़ों को सीख सकते हैं, जैसे कि वीडियो में यहाँ पे दिखाई दे रहा है, दिखाया जा रहा है आपको यहाँ हाइट्स एंड डिस्टेंस के रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस यहाँ पर आपको दिखाई दे रहे हैं। अगर आप अपने ज़रूरत के अनुसार चाहें तो आप यहाँ से वो चीज़ें ढूंढ सकते हैं जिसे आप सीखना चाहते हैं। जैसे अगर आप जीके पे ढूंढना चाहते हैं, अगर आपको इंडियन हिस्ट्री सर्च करनी है, उससे रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस आपको फाइंड आउट करना है तो आप यहाँ पे सर्च करें तो आप देख सकते हैं यहाँ पे क्वेश्चंस आ गए हैं। यहाँ पर आपको लिस्ट दिखाई दे रही होगी। यहाँ पे क्वेश्चन के साथ साथ में इसका आपको आंसर भी मिलेगा। इस प्रकार से आप किसी भी टॉपिक को आप यहाँ पे सर्च कर सकते हैं, उसकी जानकारी आप ले सकते हैं, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाई दे रहा है। अगर आप किसी इंटरव्यू की तैयारी कर रहे हैं तो आप यहाँ से उसकी जानकारी ले सकते हैं। तो इस प्रकार से आप इंडिया बिक्स की मदद से आप कुछ ज्ञान प्राप्त कर सकते हैं। अब आप सभी जीमेल के अकाउंट को ओपन करके दिखाएं। अगर कोई समस्या हो तो वीडियो की मदद से सीखें कि जीमेल के अकाउंट को कैसे ओपन करते हैं। उसके लिए सबसे पहले किसी ब्राउज़र को ओपन करें। जैसे कि आपको वीडियो में दिखाई दे रहा है, हमने यहाँ पे गूगल क्रोम पे क्लिक किया। जैसे हमने गूगल क्रोम पे क्लिक किया तो आप देख सकते हैं जो इसका होम पेज है वो यहाँ पे आ गया। आप चाहें किसी भी ब्राउज़र को आप ओपन कर सकते हैं। फिर उसके एड्रेस बार में जाके आप जीमेल टाइप करेंगे तो आपको जो जीमेल अकाउंट है वो यहाँ पे आ जाएगा। जैसे कि आपको यहाँ पे वीडियो में दिखाई दे रहा है, हम यहाँ पे एड्रेस बार पे गए, वहाँ पे क्लिक किया और हमने यहाँ पे www.gmail.com को टाइप किया, फिर एंटर बटन को प्रेस किया। इसको टाइप करने के बाद एंटर बटन को दबाएं।
तो आप देख सकते हैं जैसे ही हमने एंटर बटन को दबाया तो जीमेल का जो अकाउंट है, जो उसका पेज है, इस तरीके से यहाँ पे आ जाएगा, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाई दे रहा है। साइन विथ अदर अकाउंट पे क्लिक करें, फिर ऐड अकाउंट पे क्लिक करें। अभी आप देख सकते हैं यहाँ पे बॉक्स आया होगा। इस बॉक्स के अंदर आपको अपना ईमेल आईडी टाइप करना है, क्योंकि आप लॉगिन कर रहे हैं तो इसके लिए यहाँ पे अपना ईमेल आईडी टाइप करेंगे। जो भी आपका ईमेल आईडी है वो इस बॉक्स में टाइप करें, जैसे हमने यहाँ पे टाइप किया। उसके बाद नेक्स्ट बटन पे क्लिक करेंगे। जैसे ही नेक्स्ट बटन पे क्लिक करेंगे तो आपसे पासवर्ड पूछेगा। तो आपको इस बॉक्स के अंदर जो भी आपका पासवर्ड है वो पासवर्ड यहाँ पे टाइप करेंगे, जैसे कि आपको यहाँ पे वीडियो में दिखाई दे रहा है। यहाँ पे पासवर्ड को टाइप करें, यहाँ पे पासवर्ड को टाइप किया जा रहा है। फिर साइन इन पे क्लिक कर दें। या आप एंटर बटन भी दबा सकते हैं। जो आपका अकाउंट है, जीमेल अकाउंट है, वो ओपन हो जाएगा, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाई दे रहे हैं। यहाँ पे जो जीमेल अकाउंट है वो ओपन हो गया है। अब आप सभी जीमेल के द्वारा एक दूसरे को मेल भेजकर दिखाएं। मेल भेजने में कोई समस्या हो तो आप वीडियो की मदद से सीखें। आइए वीडियो को देख के सीखते हैं किसी को मेल, किसी को ईमेल कैसे करते हैं। क्योंकि आपको मेल सेंड करना है, किसी को ईमेल सेंड करना है। जैसे कि आप सभी जानते हैं, पिछले क्लासेस में भी आप सीख चुके हैं कि ईमेल को कैसे सेंड करते हैं। इसके लिए कंपोज पे क्लिक करना होता है। जैसे हमने यहाँ पे कंपोज पे क्लिक किया, यहाँ पे एक बॉक्स आ गया, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाई दे रहा है। आप सभी लोग कंपोज पे क्लिक करें। कंपोज पे क्लिक करने के बाद जहाँ पे आपको टू दिखाई दे रहा है, आप देख सकते हैं यहाँ पे कर्सर है, वहाँ पे टू लिखा है, तो वहाँ पे आपको उस पर्सन का ईमेल आईडी टाइप करना है जिसे आप ईमेल भेजना चाहते हैं। जिस भी पर्सन को आप ईमेल भेजना चाहते हैं उसका ईमेल आईडी यहाँ पे टाइप करें, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाई दे रहा है। यहाँ पे ईमेल आईडी हमने टाइप किया computer Shiksha nine nine five at Gmail dot com. तो आप यहाँ पे ईमेल आईडी टाइप कर सकते हैं।
आप जिस रिगार्डिंग में मैसेज मेल करना चाहते हो, आप यहाँ पे सब्जेक्ट दे सकते हैं, सब्जेक्ट टाइप कर सकते हैं। फिर नीचे यहाँ पे आप मेल को टाइप करके जिस कंसर्न में भी आप मेल भेजना चाहते हैं वो आप यहाँ पे टाइप कर सकते हैं और उसके बाद सेंड बटन पे क्लिक करना होता है। जैसे ही सेंड बटन पे क्लिक करेंगे, जो आपका ईमेल है वो उस पर्सन के पास चला जाएगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे लिखा आ रहा है your message has been sent. आप यहाँ से व्यू मैसेज पे जाके आप देख सकते हैं। तो इस प्रकार से आप इंटरनेट के माध्यम से किसी को भी ईमेल भेज सकते हैं। जीमेल अकाउंट से आप किसी को भी ईमेल भेज सकते हैं। अब आप सभी अपने जीमेल के अकाउंट के अंदर inbox, sent mail, draft option को चेक करें। आइए वीडियो की मदद से सीखते हैं किसी भी मेल बॉक्स में इनबॉक्स को कैसे चेक करते हैं, सेंट मेल को कैसे चेक करते हैं, ड्राफ्ट को कैसे चेक करते हैं। जब आप एक बार लॉगिन कर लेंगे, लॉगिन करने के बाद आप जो आपको जीमेल अकाउंट है उसका आप लेफ्ट लेफ्ट साइड में देखेंगे, जहाँ पे कंपोज मेल है वहाँ पे आपको इनबॉक्स दिखाई देगा। जब आप इनबॉक्स पे क्लिक करेंगे, आपके पास जितने भी मेल आए होंगे, किसी ने आपको नया मेल सेंड किया होगा तो आपको यहाँ पे शो करेगा। जैसे यहाँ पर आप देख सकते हैं, एक मेल आया था, हमने उस पर क्लिक किया, उस मेल को आप यहाँ से पढ़ सकते हैं, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाई दे रहा है। आपने किसको मेल भेजा है अगर वो देखना चाहते हैं तो सेंट मेल पे क्लिक करेंगे। जैसे ही सेंट मेल पे क्लिक करेंगे, आपने जिसे भी मैसेज सेंड किया है वो आपको यहाँ पे लिस्ट दिखाई देगा, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाई दे रहा है। यहाँ पे दो लिस्ट है। अगर आपने कोई ईमेल को भेजने से पहले सेव किया है तो वो ड्राफ्ट में आ जाएगा, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाई दे रहा है। अगर ड्राफ्ट को, ड्राफ्ट फोल्डर को आप चेक करना चाहते हैं तो ड्राफ्ट पे क्लिक करेंगे। ये सारे ऑप्शन आपके लेफ्ट साइड में आ रहा होगा। जो आपका जीमेल अकाउंट है उसके पेज लेफ्ट साइड में ये सब ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा, वीडियो में आप देख सकते हैं।
तो इस प्रकार से आप इनबॉक्स, सेंट मेल और ड्राफ्ट को चेक कर सकते हैं। अब आप किसी सॉफ्टवेयर को डाउनलोड करके दिखाएँ। अगर कोई समस्या हो तो वीडियो की मदद से डाउनलोड करना सीखें। आइए वीडियो की मदद से ओपन ऑफिस सॉफ्टवेयर को डाउनलोड करना सीखें। इसको डाउनलोड करने के लिए सबसे पहले किसी ब्राउज़र को ओपन करें। जैसे कि आपको वीडियो में दिखाई दे रहा है, हमने यहाँ पे गूगल क्रोम को ओपन किया। जैसे हमने ओपन जैसे हमने ओपन किया, जो इसका होम पेज है वो यहाँ पे आ गया है, जैसे आपको वीडियो में दिखाई दे रहा है। आप चाहें तो इसके एड्रेस बार में जिस सॉफ्टवेयर को आप डाउनलोड करना है उसे टाइप करें या फिर गूगल के सर्च बॉक्स में टाइप करें। हम यहाँ पे गूगल सर्च बॉक्स में टाइप कर रहे हैं। हमने यहाँ पे लिखा डाउनलोड ओपन ऑफिस। टाइप करने के बाद एंटर बटन प्रेस कर दें। जैसे आप एंटर बटन प्रेस करेंगे, जो ओपन ऑफिस का लिंक है वो यहाँ पे आ जाएगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं बहुत सारे लिंक आ गया है। जब आप स्क्रॉल डाउन करके देखेंगे, जितने भी लिंक्स हैं वो आपको यहाँ पे दिखाई देगा। क्योंकि हमें ओपन ऑफिस को डाउनलोड करना है, इसके लिए जो आपको पहला ये लिंक दिखाई दे रहा है अपाचे ओपन ऑफिस, उस पर क्लिक कर दें। जैसे इस पर क्लिक करेंगे, जो अपाचे सॉफ्टवेयर है, अपाचे ओपन ऑफिस सॉफ्टवेयर है, वो यहाँ पे ओपन हो जाएगा। आप देख सकते हैं इसके बहुत सारे यहाँ पे ऑप्शन आया हुआ है। इसमें आप देख सकते हैं यहाँ पे डाउनलोड फुल इंस्टॉलेशन और download language page, download language pack का ऑप्शन दिया हुआ है। हमें इसे पूरा इंस्टॉल करना है, इसलिए डाउनलोड फुल इंस्टॉलेशन पे क्लिक करेंगे। जैसे ही क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं कि नेट टैब ओपन हो गया है। अब आप यहाँ पे अपाचे ओपन ऑफिस का आइकन देख सकते हैं और उसके साथ में डाउनलोड का ऑप्शन भी लिखा हुआ आ रहा है। आप चाहें तो इसे स्क्रॉल डाउन करके देख सकते हैं।
डाउनलोड पे क्लिक कर दें तो आप देख सकते हैं जो तो आप देख सकते हैं जो यहाँ पे जो सॉफ्टवेयर है वो डाउनलोड हो रहा है। आप लेफ़्ट साइड के कॉर्नर में देख सकते हैं, यहाँ पे डाउनलोडिंग का ऑप्शन आ रहा है। जो हमने सॉफ्टवेयर को डाउनलोड पे क्लिक किया था वो यहाँ पे डाउनलोड हो रहा है। अगर आप देखना चाहते हैं कि आपका सॉफ्टवेयर कहाँ पे डाउनलोड हुआ है, इसे मिनिमाइज करें, माई कंप्यूटर पे जाएं, क्योंकि हमने सॉफ्टवेयर कोई भी सॉफ्टवेयर डाउनलोड करते हैं वो डाउनलोड में सेव होता है, इसलिए डाउनलोड ऑप्शन को सेलेक्ट करें। तो आप देख सकते हैं जो हमने सॉफ्टवेयर को डाउनलोड किया था वो डाउनलोड ऑप्शन में यहाँ पे सेव हो गया है। इस प्रकार से आप किसी भी ब्राउज़र का उपयोग करके ओपन ऑफिस को डाउनलोड कर सकते हैं।
क्योंकि आज की क्लास यहीं पर समाप्त होती है, आप सभी अपने कंप्यूटर को शट डाउन करें।